इस्राइल हमास युद्ध के बीच मिडिलिस्ट का लाल सागर अमेरिका के करोणो डॉलर की ड्रोन्स का कब्रिस्तान बन गया है। जिन्हें दुनिया में सबसे ताकतवर माना जाता है और जैसे ही वो लाल सागर के उपर उडान भरते हैं वैसे ही हुटी की मिसाइले उनका शिकार कर लेती हैं। हुटी का कहना है कि उसने इस ड्रोन पर जमीन से हवा में वार करने वाली मिसाइल दागी थी। ये ड्रोन यमन के केंद्रिये प्रांथ मारीब में उडान भर रहा था। और बड़ी बात ये है कि मई 2024 में अमेरिका का ये तीसरा ड्रोन है जिसे हुटी ने मार गिराया है। आपको बता दे कि इस हमले को लेकर हुटी के प्रवक्ता ब्रिगेडियर याया सारी का भी बयान सामने आया है। अजवाई मुहाफदती मारिब वगत तम्मत अमलियतु इस्तिहदाद विसारूख अर्द जव महली सुन्व वसे तम्मत तोजिया मशाहिद अलिस्गात बाद गलीलिन बइद्निल्लाइ। वहीं दूसरी तरफ News Agency Associate Press यानी AP ने खूती द्वारा जारी की गई तस्वीरों का विशलेशन किया है जिसमें पता चलता है कि अमेरिकी ड्रोन का सीना और पेट रेगिस्तान में पड़ा हुआ है। उसकी पूँच अन्य हिस्से से अलग हो चुकी है और ड्रोन का कम से कम एक हैच को वहाँ उतारने के बाद खोला गया था। हाला कि ड्रोन बिना किसी इस पष्ट विश्पोर्ट छटी में दिख रहा है यानि कि इसमें कोई धमाका नहीं हुआ है। न्यूज अजिंसी एपी का कहना है कि ड्रोन में किसी भी तरह की कोई निशानी या मार्किंग नजर नहीं आ रहे है। वहीं इस हमले को लेकर नाम ना जाहिर करने की शर्त पर एक अमेरिकी अधिकारी ने एपी से कहा। अमेरिकी वायू सेना ने ऐसा कोई भी एरक्राफ्ट नहीं खोया है जो अमेरिकी सेंट्रल कमांड के जिम्मेदारी वाले इलाके में ऑपरेट कर रहा था। वहीं ऐसा माना जा रहा है कि CIA ने यमन के उपर रीपर ड्रोन उड़ाए हैं जिससे युद्ध पर नजर रखी जा सके। और अरब प्रायदीप में अलकाइदा के खिलाफ अपने अभियान में भी रीपर ड्रोन उड़ाए हैं जो यमन के आतेंकी संगठन के स्थानिय सहयोगी हैं। हाला कि CIA ने इस हमले को लेकर कोई टिप पड़ी नहीं किये। क्योंकि ये इलाका वर्षों से चले आ रहे हैं युद्ध के नतीजों के लिए बेहद ही एहम है। लेकिन हूती द्वारा रीपर ड्रोन को मार गिराना अमेरिका के लिए एक बहुत बड़ा जटका है क्योंकि पिछले 9 महिने में अमेरिका का ये छटवा MQ-9 रीपर ड्रोन है जिसे हूती ने मार गिराया है। अमेरिका के ग्रीपर ड्रोन की कीमत करीब 3 करोर डॉलर है। ये ड्रोन करीब 50,000 फीट की उचाई पर उडान भर सकता है और इसकी उडान भरने की शमता करीब 24 खंटे तक है।